मुंबई को आखिर सपनों की नगरी क्यों का जाता है और क्यों कोई मुंबई में आता है तो तरक्की उसके कदम चूमने लगती है आखिर ये मुंबई नाम आया कहां से गाइज ऐसा कहा जाता है कि एक बार मुंब नाम के एक राक्षस ने घोर तपस्या करके ब्रह्मा जी से मिलकर एक नारी शक्ती का निर्मान किया जिसका नाम था Amba Devi और Amba Devi ने मुम्ब रक्षस को हरा कर उसे हमेशा हमेशा के लिए पतालोक भेज दिया लेकिन जाते जाते उसने मा से एक शमा मागी जिसके बाद Amba Devi ने उस रक्षस से कहा कि मैं हमेशा के लिए अब यहीं रहूंगी जिसे लोग मुंबा देवी के नाम से जानेंगे जिसके बाद इस शेहर के नाम को मा का मराटी शब्द आई से जोड़ कर मुंबाई रख दिया गया इसलिए जो कोई भी इस शेहर में आता है वो तरक्की जरूर पाता है गाईज कैस के पले तक इंटरस्टिंग कहानी आपको पता थी और अगर नहीं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा जब भी हम कभी बाहार ट्रेवल करने जाते हैं न तो हमें अपना बैग कपड़ों से भर के ले जाना पड़ता है लेकिन इस दुनिया में एक देश ऐसा भी है जहाँ पर इरलाइन्स ने सुमितोवो कॉर्प नाम की कमपनी के साथ एनी वियर एनी वियर नाम की एक स्कीम निकाली है जिसके तहत यात्रियों को अपने साथ कपड़े ले जाने के जुर्द नहीं है बलकि वो पहले से ही ओनलाइन अपनी पसंद के कपड़े किराय पर ले सकते हैं ज इससे जपान के लोकल लोगों को एकनोमिकल फाइदा भी होगा। क्या आपको नहीं लगता कि इंडिया में भी ऐसी स्कीम लानी चाहिए? कुमेंट सेक्षिन में जरू लिखेगा, मिलता एक लिए वीडियो में। गाइज अगर एक सुई जमीन पर गिरे तो क्या होगा? आप कहेंगे कुछ नहीं होगा, बिल्गुल ठीक है। लेकिन अगर वही सुई प्रकाश की गती यानि की स्पीड ओफ लाइट से धर्टी से टकराएगी तो क्या होगा? आपको पता है, भुचाल आजाएगा। कैसे? चलिए जानते हैं। गाइज, मान लिजिए कि एक ग्राम वजन वाली एक सुई लाइट की स्पीड यानि की प्रकाश की गती से पिर्थवी को टकराती है। तो टकराते समय उस सुई की काइनेटिक एनर्जी, दुनिया के सबसे बड़े अटॉमिक बॉम, पी जार के फटने से पैदा होने वाली एनर्जी से तीन गुना जादा होगी। और इस सुई का असर एक बड़े एक्टम वेट से भी जाता होगा। यही नहीं, इस सुई के टकराने से धर्ती पर भुकंप और सुनामी तक आजाएगी। साथी इस से धर्ती का एक बड़ा हिस्सा आग के गोले में बदल जाएगा। राइस, कितना आओ विश्वसनी है कि एक सुई दुनिया का विनाश कर सकती है। लेकिन उसके लिए कंडीशन क्या है परकाश की गती। आपको क्या इसके पहले तक एफेक्ट पता थो और अगर नहीं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा इंटेगली वीडियो में।